नमस्कार, मैं हूँ अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। अब शुरू करते हैं TV20 NEWS पर खबरों का सिलसिला।
जिलाधिकारी नागेंद्र प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में कार्यालय में संभावित टिड्डी के प्रकोप, सावधानी एवं बचाव के संबंध में बैठक संपन्न हुई। इस अवसर पर अवगत कराया गया कि दिनांक 27 मई 2020 के साय तक टिड्डी दल के जनपद सोनभद्र के घोरावल तहसील के विभिन्न ग्रामों में पहुँचने की सूचना प्राप्त हुई है। जिला उद्यान अधिकारी द्वारा अवगत कराया गया कि जायद 2020 में जनप में जनपद में सब्जी का आच्छादन लगभग दो हज़ार तीन सौ सत्तानवे हेक्टेयर है तथा गन्ना विभाग द्वारा अवगत कराया गया है कि गन्ना का आच्छादन उन्नीस हजार हेक्टेयर है। जिलाधिकारी ने संबंधित अधिकारियों को किसानों को सलाह देने के निर्देश दिए। इस कीट की व्यवसायिक टिड्डियों हवा की दिशा में एक दिन में 100 से 150 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। टिड्डी दल प्राय सूर्यास्त के समय किसी न किसी पेड़ पौधों पर सूर्योदय होने तक आश्रय लेते हैं। आश्रय के समय ही समस्त वनस्पतियों को आर्थिक नुकसान पहुंचाते हैं। एक मादा टिड्डी भूमि में 500 से 1500 अंडे देकर सुबह उड़ जाती है। इनके नियंत्रण के लिए संयुक्त रसायनों के छिड़काव का सबसे उपयुक्त समय रात्रि 11 बजे से सुबह 9 बजे तक माना जाता है। टिड्डी दल के खेतों के आसपास दिखाई देते ही किसान भाई टोलियां बनाकर सायकाल के समय थाली, ढोल, नगाड़े, घंटियां, पटाखे आदि की तेज आवाज करके इनको भगा सकते हैं। प्रकाश प्रपंच का प्रयोग करके भी टिड्डियों को एकत्रित करके नष्ट किया जा सकता है। टिड्डी दल के आकाश में दिखाई देने पर घास फूस जलाकर धुआँ करें। टिड्डी दल के आक्रमण की दशा में जनपद स्तर पर बने कंट्रोल रूम, जिसका नंबर है double nine one nine five double eight seven five three एवं nine four five zero eight zero nine five seven eight पर जानकारी उपलब्ध कराएँ।
कोरोना के संक्रमण के लिए भी बहुत सारे हमें एहतियात बरतने हैं, जैसे सामाजिक फिजिकल डिस्टेंस होना, मास्क लगाना और एक दूसरे से स्पर्श न करना। इसका ध्यान ये पटाखे, ढोल, नगाड़े, टिड्डियों को भगाने के लिए जो हम बजाएँगे उसका भी उस समय ध्यान रखना ज़रूरी है। साथ ही कीटनाशकों की एक सूची है जो सभी कृषक बंधुओं के जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर वैज्ञानिक, कृषि वैज्ञानिकों द्वारा और कृषि विभाग अधिकारियों द्वारा और उद्यान अधिकारी द्वारा आप सभी को उसकी क्या मात्रा है, कैसे प्रयोग करना है, उसकी विधा के बारे में अवगत कराया जाएगा। उसका अगर पहले से प्रयोग कर लें तो आप ज़्यादा सुरक्षित रहेगी आपकी फसल और आपकी आय का स्रोत सुरक्षित रहेगा। और आक्रमण की सूचना होते ही जो तत्काल सावधानी उनको भगाने के लिए, हटाने के लिए है, उस पर विशेष निगाह रखना होगा, क्योंकि यह टिड्डियों का दल भारी संख्या में होता है और काफ़ी क्षति फसलों को पहुंचाता है।
जिलाधिकारी होने के नाते मेरा आपसे आग्रह है कि हमारे सारी टीम तो अलर्ट रहेगी, लेकिन बिना कृषकों के अपने खेतों में, अपने क्षेत्र में पूर्ण रूप से सतर्क हुए बिना हम टिड्डियों के आक्रमण के का जो प्रकोप है उससे अपनी फसलों की रक्षा नहीं कर पाएंगे। इसलिए मेरा करबद्ध निवेदन है कि इसमें पूर्णतः सतर्क होकर अपनी पूरी तैयारी कर लें और पूर्व से ही जो सावधानी बताए जा रहे हैं उसकी व्यवस्था कर लें, ताकि कुछ तैयारियां पहले होनी चाहिए, कुछ तैयारियां आक्रमण की सूचना होने पर उनके भगाने के लिए जो एहतियात है उसकी भी होनी चाहिए। पूरी हमारी तैयारी पूर्व से ही हो जानी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया।